हाँ जी बेटा, तो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं जी अगला क्वेश्चन किस टॉपिक में से है। सर अगला जो सवाल है स्टैंडर्ड कॉस्टिंग के बाद का सवाल हमने ये करना है, ये मार्जिनल कॉस्टिंग के चैप्टर में से है। आ, बड़ा फेवरेट चैप्टर है जी सबका, और पेपर में आपको बताइए कि स्टैंडर्ड और मार्जिनल दोनों ही बहुत चलने वाले चैप्टर हैं। तो पहले तो इसकी आराम से रीडिंग लगाते हैं, फिर देखते हैं कैसे करना है। Aditya limited manufacture three product, मतलब मल्टी प्रोडक्ट क्वेश्चन है। The following information has been collected from the books of account. ये डाटा उन्होंने हमें दिया, जिसमें उन्होंने बताया कि जो हमारा प्रोडक्ट मिक्स है, सेल मिक्स, जैसे कि thirty five percent, thirty five percent, thirty percent. अब ये सेल मिक्स परसेंटेज दे रखी है। बाय डिफॉल्ट का मतलब हम ये लेंगे कि जो टोटल सेल होती है उसमें पैंतीस परसेंट सेल इस प्रोडक्ट की है, थर्टी फाइव परसेंट इसकी है, थर्टी इसकी है। ये कोई यूनिट रेशो नहीं है, जिस तरह वो सेल यूनिट रेशो दे देता टू टू वन, फिर वो यूनिट्स में चला जाता मामला। ये परसेंटेज है, तो परसेंटेज का मतलब normally in terms of the total sale, कि कोई भी कंपनी अगर तीन प्रोडक्ट बेच रही है तो दी टोटल सेल मान लो एक करोड़ है, तो ये बताना चाह रही है कि किस प्रोडक्ट की कितनी है। Then we are given the selling price and variable cost, जिससे कॉन्ट्री आ सकते हैं। Then we are given the information about the fix cost. ये है फिर टोटल सेल। यहाँ से बंदा दिमाग लगा लेता है कि इस टोटल सेल में से मैं इसकी सेल, इसकी सेल और इसकी सेल भी निकाल सकता हूँ, फिर सबके कॉन्ट्रीब्यूशंस वगैरह पता कर सकता हूँ, पीवी रेशोज वगैरह हैं हमारे पास, ये देखें ना। चलो कोई नहीं, अभी इतनी अर्ली स्टेज पे दिमाग ना लगाएँ, देखिए करना क्या है। Company has currently, company has currently under discussion a proposal to discontinue manufacturing of product Q, ये वो बंद करना चाहते हैं, and replace it with product M, इसकी जगह एम लाना चाहते हैं। When the following results are anticipated, और ये रिजल्ट एंटिसिपेट हो रहा है कि यू जाएगा उसकी जगह एम एंटर होगा, तो भाई सेल मिक्स में आप बदलाव देख सकते हैं। थर्टी फाइव परसेंट वाला फिफ्टी पे आ जाएगा, थर्टी फाइव वाला ट्वेंटी फाइव, और बाकी जो गया, जो गया है उसकी जगह जो आ रहा है वो पच्चीस परसेंट होगा। और सेल भी डिफरेंट है सर, सेल डिफरेंट है, फिक्स कॉस्ट नॉर्मली चेंज नहीं होनी चाहिए। सेलिंग प्राइस भी अगर आप नए प्रोडक्ट के देखें, वेरिएबल कॉस्ट भी देखें तो वो अलग है। अब थोड़ा सा समझ में आना शुरू हो गया कि ये क्वेश्चन किस तरफ जाएगा। सर इस प्रपोजल की बातें तो इसे करनी चाहिए, चलो देखते हैं बाकी क्या कहता है। Compute the PV ratio, total quantity, profit and break even sale for existing product mix. अब इंस्टीट्यूट ने बड़े ही प्रोफेशनल तरीके से इसे किया हुआ। अगर आपको तरीका थोड़ा समझ नहीं आ रहा तो मैं जैसे आप चाहते हैं वैसे भी करवा देता हूँ। पहले इंस्टीट्यूट का दो मिनट आंसर देखने की कोशिश करें।
इंस्टीट्यूट ने एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट मिक्स पहला पार्ट उठाया, सेलिंग प्राइस वेरिएबल कॉस्ट लिखा, नॉर्मल सर यहाँ तक तो हमें भी समझ आ रहा है। कॉन्ट्री पर यूनिट पे गए, पीवी रेशियो बना ली। यहाँ तक हर बच्चा कर सकता है, ऐसा कोई बच्चा नहीं जिसे इतनी मार्जिनल कॉस्टिंग ना आती हो। अब पीवी रेशियो के बाद जो ये सेल मिक्स का वेटेज है, this is the PV ratio of individual product, ये उनका वेट है सेल मिक्स में। तो आप कह सकते हैं कि आगे करके ये इसने ये जो तीन पीवी रेशियो है इन पे जो ये वेट्स लगा दिए, मल्टीप्लाई कर दिया sir, this is X this is W, तो ये इनके वेटेड मीन आ गए, तो वेटेड एवरेज पीवी रेशियो आ गई आपकी of product mix as a whole, पूरे प्रोडक्ट मिक्स की वेटेड एवरेज पीवी रेशियो आ गई। अब इसमें आपकी टोटल सेल साठ लाख है, साठ लाख का किया फोर्टी सेवन परसेंट, सीधा ये सेल रेशियो इस पे लग सकती है क्योंकि ये पूरे प्रोडक्ट मिक्स की है। तीन प्रोडक्ट थे, तीनों की पीवी रेशियो क्या की क्या कर रखी है, वेटेड एवरेज। मैं दूसरा मेथड दूंगा, मुझे पता है तुम्हें अपने मेथड से करने का दिल हो रहा होगा, वो करेंगे। फिक्स कॉस्ट माइनस की, प्रेजेंट प्रॉफिट भी आ गया, फिर ब्रेक इवन भी निकाल दिया, fix cost divide by PV ratio, company as a whole बात करती। अब अगर आपको ये समझ नहीं आ रहा और आप इसमें थोड़ा स्ट्रगल कर रहे हैं कि यार ऐसे क्यों किया, यार ऐसे क्यों नहीं किया, तो मैं समझ सकता हूँ आप क्या चाहते हो, तो वो मैं बता देता हूँ। देखो सर, थोड़ा सा अब कैलकुलेशंस हम अवॉइड करेंगे, कुछ चीज़ें यहाँ से कॉपी कर लेंगे। अब एस टी यू है, इनकी टोटल सेल्स जो है मिला के वो साठ लाख है। हाँ जी सर, है ये बात? हाँ जी सर, ये तो लिखा हुआ बहुत क्लियरली लिखा हुआ साठ लाख है। अब साठ लाख में अगर आप पैंतीस परसेंट करते हैं तो इक्कीस लाख रुपए की सेल भाई इसकी होगी, इक्कीस लाख की इसकी होगी, तीस परसेंट मतलब अठारह लाख इसकी होगी। फिर है जी पीवी रेशियो, पीवी रेशियो। अब पीवी रेशियो वहाँ से बनी बनाई उठा लेते हैं, टाइम वेस्ट नहीं करते। सर पीवी रेशियो पहले प्रोडक्ट की फिफ्टी परसेंट, अगले की भी फिफ्टी परसेंट, लास्ट वाले की फोर्टी परसेंट। यस सर, बहुत बढ़िया, ये पीवी रेशियो भी आ गई फिफ्टी फिफ्टी फोर्टी। इससे कंट्रीब्यूशन आने शुरू हो जाएंगे। सेल इनटू पीवी दस लाख पचास हज़ार, दस लाख पचास हज़ार और सेवन पॉइंट टू, तो ये गया इक्कीस plus seven point two, now this is twenty eight point two. ये हमने पूरी एक एक सेल निकाल के फिर कले कले की पीवी रेशियो लगा के कंपनी की साठ लाख की सेल में टोटल क्वांटिटी क्या आ रहा था वो निकाल लिया। अब सर इस टोटल क्वांटिटी में से टीएफसी आप माइनस करें, टीएफसी कितनी है सर? टीएफसी है इनकी सर अट्ठारह लाख रुपए। ये देखिए सर अठारह लाख रुपए यहाँ से गए, तो ये आपके प्रॉफिट के आंसर तो आ गए। तो कोई ज़रूरी नहीं है कि वैसे करना है। और सर सीवीपी और मार्जिनल कॉस्टिंग क्या ऐसी जगह है भाई जहाँ मैक्सिमम इनोवेशंस होती हैं जब हम आंसर करते हैं, मतलब हम मेथड्स को बदल सकते हैं और वो सारे मेथड बड़े ही जेन्युइन और इजी होते हैं, सबके समझ भी आते हैं। अब मैं आपको आपकी वेटेड एवरेज पीवी रेशियो के दर्शन भी यहाँ से करवाना चाहूँगा। आप कंबाइंड कॉन्ट्री उठाओ, डिवाइड बाय कंबाइंड सेल कर दो, you will get to know कि आपकी वेटेड एवरेज पीवी क्या है। Divide this by sixty, low sir exact forty seven percent. तो जब ये आ जाएगा तो यहाँ से ब्रेक इवन भी आ जाएगा। Break even will be fix cost divide by PV ratio. अठारह लाख की फिक्स कॉस्ट है डिवाइड बाय पीवी रेशियो, तो thirty eight lakh twenty nine thousand आगे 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 आ जाएगा। तो आप चेक कर सकते हैं। तो अगर मेथड आपको किसी का अलग लग जाता है और उस वजह से आप क्वेश्चन को मुश्किल मानते हैं, ये गलत सोच है सर। आप अपने मेथड से करो, मोल्ड करो सिचुएशन को, देखो अपने अकॉर्डिंग, तो एन आसान क्वेश्चन है बिल्कुल ही। अब इनका भी मेथड बिल्कुल भी गलत नहीं था, क्योंकि इन्होंने क्या किया, इन्होंने कि कंबाइंड पीवी रेशियो जो है वो बहुत डिटेल में जाके नहीं निकाली, सिंपली दी पीवी रेशियो पिक की प्रोडक्ट वाइज और उसकी वेटेड एवरेज कर दी। वेट उसका वही है जितने जितनी सेल जिसकी होती है, तो वो भी बिल्कुल सही है। अब इसी तरीके से ये नए प्रोडक्ट को ले आए यहाँ पे एम को, एम आ चुका है, उदा अपना कॉन्ट्री उदी अपनी पीवी। अब सेल मिक्स रेशियो चेंज हो चुकी है, ध्यान दें इन सारी बातों पे। इनके मेथड में नई पीवी रेशियो वेटेड आ गई है फिफ्टी परसेंट। बत्तीस लाख रुपए का कंट्रीब्यूशन यहाँ आ रहा है, सेल भी ज़्यादा है, ध्यान दें, एवरेज भी ज़्यादा अच्छी है। अब पहले 47% एवरेज आई थी, मतलब एक रुपए की सेल में 47 पैसा का कंट्रीब्यूशन था पहले, अब एक रुपए की सेल में 50 पैसा है। इसमें से फिक्स कॉस्ट माइनस हो रही है भाई, ये आ रहा है आपका प्रॉफिट, इससे ब्रेक इवन भी आ रहा है। तो भाई वैसे तो इन्होंने कुछ ज़्यादा हमारे से पूछा नहीं कि कौन सा बढ़िया है कौन सा नहीं, पर अब बच्चे थोड़ा सा कहते हैं नहीं यार भाई सर ये तो होना चाहिए था। देखो यार आप दोनों प्रोडक्ट मिक्स के सारे पैरामीटर मेरे साथ चेक करो। वेटेड एवरेज पीवी 47%, यहाँ 50%। अब सेल लेवल चाहे सेम नहीं है, बट ऑब्वियस सी बात है कि ये जो नया वाला प्रोडक्ट है इसके आने से हमारी एक रुपए की सेल में पचास पैसे का कॉन्ट्री है, जबकि एक रुपए की सेल में पहले 47 था। तो ये बढ़िया ही है, कोई फिक्स कॉस्ट नहीं चेंज हो रही, ऑब्वियस है प्रॉफिट ऊपर ही जाएँगे। उसके बाद जी ये ब्रेक इवन भी जल्दी होगा, high PV ratio same fix cost तो ब्रेक इवन अर्ली। तो अगर बोलना होता, कमेंट करना होता कौन सा बढ़िया है, तो मैं यही कहता जी दूसरे वाला जो आप लाए वो बढ़िया है जी, ठीक है। तो इस तरह की बातें हो जाती हैं। थोड़ा बहुत अगर मेथड को बदलना हो बदल सकते हो, but still it's a very easy question. Okay बेटा, बाय बाय।